अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। एज़ you know कि आजकल तमाम universities online learning management system इस्तेमाल कर रही हैं। अब स्टूडेंट्स के लिए अपनी स्टडीज़ को कंटिन्यू रखने के लिए कंप्यूटर का इस्तेमाल नहायत ज़रूरी हो गया है, क्योंकि इस लर्निंग प्रोसेस की तमाम एक्टिविटीज़ डिजिटलाइज हैं और कंप्यूटर बेस्ड हैं। जैसा कि यूनिवर्सिटीज़ स्टूडेंट्स को ऑनलाइन लेक्चर्स प्रोवाइड करती हैं, स्टूडेंट्स को ऑनलाइन एग्ज़ाम्स देने होते हैं, असाइनमेंट्स सबमिट करनी होती हैं, क्विज़ेस टेक करने होते हैं। यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स को एक इशू आता है कि उनको कंप्यूटर का इस्तेमाल तो आता है मगर उसमें मौजूद टेक्निकल सॉफ्टवेयर्स का यूजेज नहीं आता। जैसा कि स्टूडेंट्स को ऑनलाइन असाइनमेंट सबमिट करनी होती हैं और इन असाइनमेंट्स को प्रिपेयर करने के लिए स्टूडेंट्स को ख़ास किस्म के सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करने पड़ते हैं, जैसा कि microsoft word, power point, Excel, इस तरह के डिफरेंट सॉफ्टवेयर्स। तो अक्सर औक़ात जो बिगनर्स होते हैं उनके पास ऑफिस मैनेजमेंट की स्किल्स नहीं होती और प्रॉपर फॉर्मेटिंग ना होने की वजह से वो असाइनमेंट्स में अच्छे ग्रेड्स नहीं ले पाते। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि स्टूडेंट्स ms word को इस्तेमाल करते हुए अपनी असाइनमेंट्स को अच्छे तरीके से किस तरह से format कर सकते हैं ताकि प्रॉपर फॉर्मेटिंग की वजह से उनकी assignment का इंप्रेशन अच्छा हो। तो आइए स्टार्ट करते हैं। microsoft word को ओपन करके हम एक न्यू डॉक्यूमेंट लेंगे, ब्लैंक डॉक्यूमेंट पे क्लिक करते हुए। Assignment बनाने के लिए सबसे पहले हमें टाइटल पेज बनाना होता है, तो देखते हैं कि टाइटल पेज किस तरह से बनाते हैं। ms word में assignment बनाने के लिए सबसे पहले पेज लेआउट ज़रूरी होता है, तो हम लेआउट के टैब में जाते हैं और यहाँ पर मौजूद डिफरेंट ऑप्शंस को सेट करते हैं। सबसे पहले मार्जिन्स की बात करते हैं। हम यहाँ पर नॉर्मल मार्जिन्स यूज़ कर रहे हैं। अक्सर यूनिवर्सिटीज़ पेज लेआउट के हवाले से डिफरेंट इंस्ट्रक्शंस देती हैं कि मार्जिन्स इतने होने चाहिए, पेज साइज़ इतना होना चाहिए। तो अगर आप किसी स्पेसिफिक यूनिवर्सिटी को फॉलो कर रहे हैं तो आप उसकी गाइडलाइंस के मुताबिक पेज लेआउट सेट करेंगे। यहाँ पर हम नॉर्मल मार्जिन के साथ पेज साइज सेट करते हैं ए फोर और हम अपना टाइटल पेज बनाना स्टार्ट करते हैं। तो टाइटल पेज बनाने के लिए सबसे पहले हमें अपना तमाम रिक्वायर्ड टेक्स्ट टाइप कर लेना है। जैसे कि मैंने टाइप कर लिया है। यहाँ पर मेरे पास assignment का टाइटल है, assignment नंबर है, कोर्स है, इंस्टीट्यूट का लोगो है, सबमिटेड बाय स्टूडेंट का नेम, सबमिटेड टू, उसके बाद टीचर का नेम, उसके बाद डिपार्टमेंट का नेम और फिर इंस्टीट्यूट का नेम। ये सारी चीज़ें मैंने टाइप कर ली हैं। अब फॉर्मेटिंग की तरफ आते हैं। सबसे पहले टाइटल को format करते हैं। तो टाइटल को format करने के लिए हमें इसका साइज़ सेट करना होता है। टाइटल का साइज़ हमेशा 14 रखते हैं और टाइटल आपका सेंट्रलाइज्ड होता है और इसकी केसिंग कैपिटल होती है, टेक्स्ट केस कैपिटल होता है। microsoft word में टेक्स्ट केसिंग चेंज करने के लिए शिफ्ट के साथ F3 का बटन प्रेस करते हैं तो टेक्स्ट केस चेंज हो जाता है। ये मैंने एक बार प्रेस किया तो ये टाइटल केस में आ गया। मैं दोबारा प्रेस करता हूँ तो ये कैपिटल केसिंग में आ गया। उसके बाद टाइटल के बाद हमें थोड़ा सा मार्जिन देकर assignment नंबर को लिखना होता है। Assignment नंबर का साइज़ मैंने 14 ही रखा, टेक्स्ट साइज़ 14 ही है, इसको मैंने सेंटर कर दिया और इसी तरह से कोर्स को भी हमने सेंटर कर दिया। इसके बाद थोड़ा सा मार्जिन दे के हम लोगो लगाते हैं, लोगो को भी हम सेंटर कर देते हैं।
और लोगो के बाद थोड़ा सा मार्जिन दिया और सबमिटेड बाय और सबमिटेड टू इन तो, इस तमाम टेक्स्ट की मैं पहले केसिंग चेंज कर लेता हूँ। आप इसको टाइटल केस में भी रख सकते हैं और कैपिटल केस में भी रख सकते हैं। तो मैंने इसको कैपिटल केस में कन्वर्ट कर दिया। सबमिटेड बाय और सबमिटेड टू के टेक्स्ट को मैंने सेंट्रलाइज कर दिया और इसको थोड़ा सा मार्जिन दे दिया। इसी तरह से मैं डिपार्टमेंट और इंस्टीट्यूट को भी सेंट्रलाइज कर देता हूँ और इसको थोड़ा सा मार्जिन they देते हैं। ये यहाँ पर हमारा टाइटल पेज फाइनल शेप में आ गया है। इस तरह से आप एक प्रॉपर टाइटल पेज format कर सकते हैं। तो अब आते हैं assignment के कंटेंट्स की तरफ। सॉल्व किए हुए assignment कंटेंट्स को या तो फिर टाइप किया जाता है या फिर किसी दूसरे सोर्स से उसको कॉपी कर लिया जाता है, जैसा कि इंटरनेट से हम assignment के कंटेंट्स को कॉपी कर लें। दोनों ही तरीकों में हमें अपना टेक्स्ट microsoft word में लेकर आना होता है और उसके बाद उसको format करना होता है। तो देखते हैं कि वेब से किस तरह से हम कंटेंट्स को कॉपी कर सकते हैं। microsoft word में कोई भी डॉक्यूमेंट format करने से पहले अगर आप इन सिंपल सी टिप्स को फॉलो करें तो आप बहुत ही कम टाइम में एक अच्छा डॉक्यूमेंट format कर सकते हैं। इसमें सबसे पहले आपको पेज का लेआउट सेट कर लेना है। पेज लेआउट में मार्जिन्स को सेट करना, अपनी रिक्वायरमेंट, अपने डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट के मुताबिक मार्जिन्स को सेट कर लें। यहाँ पर मैं नॉर्मल मार्जिन्स ले रहा हूँ जो कि जो कि ईच साइड से वन इंच का मार्जिन है। उसके बाद पेज की ओरिएंटेशन जो कि मोस्टली डॉक्यूमेंट के लिए पोर्ट्रेट ही होती है। उसके बाद पेज का साइज़ आपको सेट करना है ए फोर। उसके बाद होम के टैब में हमें आना है और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि हमने होम के टैब में स्टाइल्स के ग्रुप में जाना है। यहाँ पर हमारे पास स्टाइल्स का ग्रुप मौजूद है जहाँ पर कुछ रेडीमेड फॉर्मेटिंग स्टाइल्स मौजूद हैं। हमने अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इन स्टाइल्स को एडजस्ट कर लेना है और उसके बाद अपने टेक्स्ट पर इन्हीं स्टाइल्स को अप्लाई करते जाना है। सबसे पहले हम अपने नॉर्मल टेक्स्ट को format कर लेते हैं कि हमारे पास जो हमारे डॉक्यूमेंट में नॉर्मल टेक्स्ट होगा यानी पैराग्राफ का टेक्स्ट वो किस तरह का होगा। तो हमें इस स्टाइल को सेट करने के लिए इस पर राइट क्लिक करना है और मॉडिफाई की ऑप्शन में जाना है। मॉडिफाई की ऑप्शन में जाके हमने नॉर्मल टेक्स्ट का फॉन्ट स्टाइल अपनी मर्ज़ी से रखना है, जैसा कि मोस्टली टाइम्स न्यू रोमन या एरियल रखा जाता है। नॉर्मल टेक्स्ट का साइज़ हमेशा 12 रखा जाता है और इसको बोल्ड नहीं किया जाता। पैराग्राफ फॉर्मेटिंग की तरफ आएँ तो ये जस्टिफाई होता है, यहाँ पर ये जस्टिफाई की ऑप्शन मौजूद है, इसको हम क्लिक कर देंगे। ये साथ साथ आप देख रहे हैं कि टेक्स्ट का स्टाइल चेंज हो रहा है। तो हमने यहाँ पर इसको जस्टिफाई कर दिया और उसके बाद पैराग्राफ की लाइन स्पेसिंग, पैराग्राफ की लाइन स्पेसिंग में ये आपको दरमियान वाली ऑप्शन सेलेक्ट करनी है, जिससे कि पैराग्राफ की लाइन स्पेसिंग 1.5 हो जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पैराग्राफ की लाइन स्पेसिंग 1.5 हो गई है। उसके बाद ये पैराग्राफ की स्पेसिंग है, आपने इसको बिफोर एंड आफ्टर 6 पॉइंट पे सेट करना है। ये देखें बिफोर आपकी 6 पॉइंट पे सेट हो गई। तो इस तरह हमारा नॉर्मल टेक्स्ट सेट हो गया है। तो ओके करते हैं तो हमारा नॉर्मल टेक्स्ट सेट हो चुका है। इसी तरह से हमने अपने डॉक्यूमेंट के लिए डिफरेंट हेडिंग्स को सेट कर लेना है। यहाँ पर हमारे पास हेडिंग 1 है जो कि मोस्टली डॉक्यूमेंट का टाइटल हुआ करती है, तो हम हेडिंग 1 को भी सेट कर लेते हैं। इस पर राइट क्लिक करके मॉडिफाई किया। हेडिंग 1 का साइज़ हमेशा 16 होता है और हेडिंग बोल्ड होती है।
इसका कलर हमने ऑटोमेटिक या ब्लैक सेलेक्ट कर लिया। हेडिंग वन हमेशा हम सेंटर रखते हैं तो इसलिए हमने इसको यहाँ से सेंटर कर दिया। और फिर इसके बाद मैं format की ऑप्शन में जाता हूँ और यहाँ से पैराग्राफ की ऑप्शन में जाते हैं और यहाँ से हमने इस स्पेसिंग सेट करनी है। तो टेक्स्ट के पहले यानी हेडिंग के पहले भी हमें सिक्स पॉइंट सेट करना है और आफ्टर भी सिक्स पॉइंट को सेट करना है और लाइन स्पेसिंग को हमने वन पॉइंट फाइव ऐड कर देना है। तो इस तरह से हमारी हेडिंग वन अब सेट हो चुकी है। हम इसको भी ओके कर देते हैं। यहाँ पर आप देखें आपकी हेडिंग वन जो है वो हमारे स्टाइल के मुताबिक सेट हो चुकी है। इसी तरह से हम हेडिंग टू को सेट कर लेंगे। हम हेडिंग टू को मॉडिफाई करते हैं। इसका फॉन्ट स्टाइल हमने ठीक किया, हमने इसका फॉन्ट साइज़ चेंज किया। फॉन्ट साइज़ हेडिंग टू का 14 होता है और ये हेडिंग बोल्ड होती है और इसका कलर हम ब्लैक कर देते हैं। अलाइनमेंट इसकी लेफ्ट रखते हैं और उसके बाद लाइन स्पेसिंग की तरफ आते हैं। हम format की ऑप्शन में जाते हैं, पैराग्राफ, और इसकी लाइन स्पेसिंग बिफोर और आफ्टर हम सिक्स पॉइंट कर देते हैं और इसको हमने ओके कर दिया। इस तरह से हमारी हेडिंग टू भी सेट हो गई। इसी तरह से हम हेडिंग थ्री को भी सेट कर लेते हैं। यहाँ पर हमारे पास हेडिंग थ्री मौजूद है, हम इसको मॉडिफाई करते हैं। तो हेडिंग थ्री का हम फॉन्ट स्टाइल चेंज कर देते हैं जो कि टाइम्स न्यू रोमन है। इसका साइज़ हम ट्वेल्व ही रखेंगे और ये हेडिंग बोल्ड होती है और इसका कलर मैंने ब्लैक कर दिया और इसको लेफ़्ट अलाइन कर दिया। उसके बाद हम format की ऑप्शन में जाते हैं, पैराग्राफ, और इसी तरह से इसकी बिफोर एंड आफ्टर हमने स्पेसिंग सिक्स पॉइंट कर दी और इसकी इंडेंटेशन हम इंक्रीज़ करेंगे लेफ़्ट साइड से। यहाँ पर आप टेक्स्ट को देखिएगा, ये इंडेंट हो जाएगा। मैंने इसको सिक्स पॉइंट इंडेंट कर दिया, इसको मैंने ओके कर दिया। तो यहाँ पर हमारी हेडिंग थ्री भी सेट हो चुकी है। तो यहाँ पर हमने नॉर्मल टेक्स्ट को हेडिंग वन और हेडिंग टू और हेडिंग थ्री को सेट कर लिया है। अब बड़ा सिंपल सा प्रोसेस है। अब हमने डॉक्यूमेंट में कंटेंट्स को जस्ट पेस्ट करना है और उनकी स्टाइलिंग ऑटोमेटिकली होती जाएगी। सो हम कंटेंट्स को लेते हैं। यहाँ पर मैं एक वेबसाइट से कंटेंट्स कॉपी कर रहा हूँ। मैंने यहाँ से ये टेक्स्ट कॉपी किया और अपने microsoft word में आके इसको पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने से पहले आपने एक छोटी सी टिप को फॉलो करना है कि अपनी स्टाइल्स में से नॉर्मल टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है और पेज पर राइट क्लिक करना है और पेस्ट के अंदर आपको तीन ऑप्शंस नजर आएंगी। यहाँ से आपने लास्ट वाली ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, कीप टेक्स्ट ओनली। इस पे आपने क्लिक करना है तो आपका तमाम टेक्स्ट आपके पेज पे पेस्ट हो जाएगा। और आप देख सकते हैं कि ये टेक्स्ट काफ़ी हद तक ऑलरेडी फॉर्मेटेड है, इसके पैराग्राफ्स ऑटोमेटिकली सेट हुए हुए हैं और इसमें बहुत ज़्यादा चेंजिंग करने की ज़रूरत नहीं है। अब हमें क्या करना है कि जस्ट इसकी हेडिंग्स को मैनेज कर देना है। जैसे कि ये हेडिंग वन है तो हमने क्या करना है, इसको जस्ट सेलेक्ट करना है और जो हमने हेडिंग वन का स्टाइल बनाया था उस पर एक दफ़ा क्लिक कर देना है, तो ये ऑटोमेटिकली हमारी हेडिंग वन सेलेक्ट हो गई। इसके बाद हम देख लेते हैं नेक्स्ट हेडिंग्स हमारे पास कौन सी हैं। ये हमारे पास एक हेडिंग है, इसको हम हेडिंग टू बना देते हैं। जस्ट क्लिक करना है हेडिंग टू पे, यहाँ से एक्स्ट्रा स्पेसेस को हम ख़त्म कर देते हैं तो ये ऑटोमेटिकली हेडिंग टू बन गई। इसी तरह से हम नेक्स्ट देख लेते हैं कौन सी हेडिंग हमारे पास मौजूद है। ये वाली हेडिंग है, इसको भी हम हेडिंग टू बना देते हैं। यहाँ से एक्स्ट्रा स्पेस को हम जस्ट रिमूव कर देते हैं। इसी तरह से आपके पेज में मौजूद जितनी भी हेडिंग्स हैं आपने उनको जस्ट format कर देना है by clicking the already formatted headings. Document में मौजूद तमाम हेडिंग्स को format कर दिया है। अगर आप अपने डॉक्यूमेंट में कोई इमेज इंसर्ट करना चाहते हैं तो आप इमेज को किसी भी सोर्स से कॉपी करें और यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं। जैसा कि हमारे पास ये इमेज मौजूद है, हम इस इमेज को कॉपी करते हैं, कॉपी इमेज, और इसको अपनी डिज़ायर्ड लोकेशन पे आके हम पेस्ट कर देते हैं। यहाँ पर मैंने इसको पेस्ट कर दिया इस तरह से। इसके साइज़ को एडजस्ट कर लें। सबसे पहले जितना साइज़ आपको रिक्वायर्ड है उतने साइज़ में इस इमेज को सेट कर लें और उसके बाद हम देखेंगे कि इमेज को हम किस तरह से टेक्स्ट के अंदर एडजस्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपका इमेज जो है वो टेक्स्ट के अंदर मर्ज हो, आप इसका लेआउट स्क्वायर भी सिलेक्ट कर सकते हैं। स्क्वायर लेआउट को जैसे ही हम सिलेक्ट करते हैं तो आपकी इमेज टेक्स्ट के अंदर मर्ज हो जाती है। उसके बाद आपने अपनी इमेज को पोजीशन करना है। आप इमेज को ड्रैग करके जिस पोजीशन पे रखना चाहते हैं वहाँ पर आप एडजस्ट कर सकते हैं, जिस तरह के मैं इस इमेज को यहाँ पर एडजस्ट कर रहा हूँ। देखें ये कितने फाइन तरीके से आपकी इमेज यहाँ पर एडजस्ट हो चुकी है। तो इस तरह से आप अपने डिफरेंट इमेजेस को अपने टेक्स्ट के अंदर ऐड कर सकते हैं ताकि आपकी, आपके डॉक्यूमेंट का format प्रॉपर रहे। अब हम अपने डॉक्यूमेंट में पेज नंबर्स को ऐड करते हैं। तो पेज नंबर्स को ऐड करने के लिए इंसर्ट के टैब में जाएंगे और यहाँ पर हमारे पास हेडर एंड फुटर का ग्रुप मौजूद है। यहाँ पर पेज नंबर की ऑप्शन मौजूद है। जस्ट हम पेज नंबर की ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे और पोजीशन सेलेक्ट कर लेते हैं bottom of, bottom of the page. तो हम यहाँ पर कोई भी स्टाइल सेलेक्ट कर सकते हैं। मैंने जैसे ही इस पर क्लिक किया तो आप देख सकते हैं कि पेज नंबर ऑटोमेटिकली हमारे डॉक्यूमेंट में ऐड हो चुके हैं। हमारा डॉक्यूमेंट ऑलमोस्ट रेडी है। जस्ट वन लास्ट थिंग कि हमने टेबल ऑफ कंटेंट्स इंसर्ट करने हैं। तो टेबल ऑफ कंटेंट्स इंसर्ट करने का बिल्कुल सिंपल वे है। हम डॉक्यूमेंट के फर्स्ट पेज पे आए हैं और यहाँ पर हम एक न्यू पेज इंसर्ट करते हैं। इंसर्ट के टैब में जाके यहाँ पर मैंने एक ब्लैंक पेज इंसर्ट कर लिया और उस ब्लैंक पेज पर आकर मैंने टेबल ऑफ कंटेंट्स क्रिएट करने हैं। हम रेफरेंस के टैब में जाएंगे और यहाँ पर पहला ग्रुप मौजूद है टेबल ऑफ कंटेंट्स का। यहाँ पर हम टेबल ऑफ कंटेंट्स को क्लिक करेंगे और अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक यहाँ से कोई भी स्टाइल कोई भी स्टाइल सेलेक्ट कर लेंगे। तो जैसे ही मैंने इस स्टाइल पे क्लिक किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि table of contents automatically generate हो चुके हैं। तो इस तरह से हमारी assignment प्रॉपरली format हो चुकी है। इसको एक दफ़ा व्यू करते हैं। ये टेबल ऑफ कंटेंट्स का पेज, ये first page, second, third, fourth, इस तरह से आपका पूरा डॉक्यूमेंट जो है वो बड़े अच्छे तरीके से format हो चुका है। तो अगर इस तरह से आप अपने डॉक्यूमेंट्स को format करेंगे तो होपफुली आपका ये डॉक्यूमेंट रीडर को बहुत अच्छा इंप्रेशन देगा।